हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन मैं लिए चलता हूं आप लोगों के लिए। Children visiting the park are amused by monkeys play in the cages. कहना ये चाह रहे हैं हम लोग कि जो बच्चे हैं पार्क में जो विजिट कर रहे हैं आर अम्यूज्ड बाय, अम्यूज यानी एंटरटेन बाय। आपने सुना होगा अम्यूजमेंट पार्क होते हैं। दोस्तों दो शब्द होते हैं, अम्यूजमेंट और बिम्यूजमेंट। बिम्यूजमेंट यानी बहुत चक्का रह जाना, पजल्ड रह जाना, कंफ्यूज रह जाना। और अम्यूज्ड का मतलब होता है यूं समझ लीजिए बहुत ही ज्यादा एंटरटेन हो जाना, खुश हो जाना, चीयरिंग हो जाना। तो ये कह रहे हैं कि मंकीज के द्वारा बहुत ज्यादा अम्यूज हो जाते हैं बच्चे जो पार्क में जा रहे हैं। प्ले इन the cage की जगह दोस्तों यहाँ पे शब्द आना चाहिए प्लेइंग, जो खेल रहे होते हैं मंकीज, केजेस यानी मतलब जो बंदर पिंजरे के अंदर खेल रहे होते हैं उनको देखकर बच्चे जो पार्क जाते हैं, विजिट करते हैं, वो बड़े ही एंटरटेन होते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों sp bakshi की objective general english की बहुत प्यारी किताब। फर्स्ट क्वेश्चन आज का हमने क्वेश्चन नंबर नाइन देखा था जिसका अंदर सी में एरर थी। दोस्तों यही कहना चाहूंगा कि लगातार चलती हुई एक किताब है और उसमें हम बहुत अच्छे से प्रयास कर रहे हैं कि एक एक चीज आपको समझ आ पाए। बहुत बढ़िया किताब का बहुत बड़ा बढ़िया सोल्यूशन अगर हो जाए तो और क्या चाहिए आपको। एक चीज मैं कहना चाहूंगा दोस्तों, no one is perfect, that is the reason if if there are pencils there are erasers also. Pencil तो हमने बना ली चीजों को लिखने के लिए, इरेजर क्यों बनाए? क्योंकि नो वन is perfect. आप सोचें कि परफेक्ट होने तक मैं एक बार पहले वेट कर लूं। बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं सर एग्जाम तो मैं बाद में दूंगा क्योंकि पहले एक बार तैयारी तो कर लूं। हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं होता है, no one is perfect if you some if you understand my point. बहुत सिंपल सी भाषा में कहूं, परफेक्ट कुछ नहीं होता है। धीरे धीरे चीजों को समझते जाते हैं, समझ समझ के आगे बढ़ना है। आप अगर परफेक्ट बनने तक इंतजार करेंगे तब तक तो हो चला। अरे भैया कुछ काम करेंगे, कुछ बढ़ेंगे, फिर गलतियां होंगी, गलतियां होंगी और आगे बढ़ेंगे, गलतियों से कुछ लर्निंग लेंगे, अगली बार वो गलती नहीं करेंगे, तभी तो धीरे धीरे आगे बढ़ते चले जाएंगे। परफेक्ट होने तक इंतजार करेंगे बॉस तो फिर हो चला, कुछ भी नहीं होगा। तो सिंपल भाषा में अगर मैं आपसे कहूं तो आप पढ़ते जाइए, तैयारी करते जाइए, गलतियां करते जाइए, गलतियों से सीखते चले जाइए, क्योंकि गलतियां मिटाने के लिए इरेजर जरूर दिए भगवान ने। चलिए मैं आगे लिए चलता हूं। आज की मिठाई हम लोग खाने वाले हैं। बहुत अच्छा एक नया वर्ड आप लोगों के लिए लेके आया हूं। वर्ड है दोस्तों सबस्यूम। सबस्यूम क्या कहता है? कंटेन और इंक्लूड। उसको इंक्लूड करना, कंटेन करना, उसके साथ में इन्वॉल्व करना। The new system subsume the old one. पुराना वाला नए वाले के अंदर इनबिल्ट है, इंक्लूडेड है। इंक्लूड शब्द के लिए सबस्यूम शब्द का प्रयोग आप कर सकते हैं। आपको क्या करना है दोस्तों, अपनी जिंदगी के अंदर एक हैबिट सबस्यूम करनी है कि नया जो मैं वर्ड बताऊं वो वर्ड को कमेंट बॉक्स में जरूर इनबिल्ट कर लीजिएगा। चलिए वहां एक सेंटेंस जरूर बना के लिखिएगा। आगे मैं बढ़ता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या दस नंबर पे क्या है?
I am better acquainted, acquainted का मतलब होता है भैया जान पहचान होना, बेटर यानी अच्छे से, तो मैं बहुत बेहतर तरीके से एक्वेंटेड हूं with the country than you, तुमसे ज्यादा बेहतर तरीका है। तो देन है, देन बेटर के लिए आया है, बेटर को देन चाहिए था, तुमसे ज्यादा, मुझे लगता है कोई एरर नहीं है। ऐसे भी तो सेंटेंस आएंगे जिसमें एग्जाम में एरर भी ना आए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। Being occupied with important matters, important यानी महत्वपूर्ण बातों में ऑक्यूपाई यानी कि बहुत ज्यादा व्यस्त होते हुए क्या हुआ, he had no leisure to see us, उसके पास लेजर टाइम नहीं था। लेजर टाइम का मतलब होता है भैया आराम करने का समय नहीं था, बाहर निकलने का समय नहीं था, बहुत ज्यादा कार्य में व्यस्त था कि वो मुझसे मिल भी नहीं पाया, हमसे हमको देख भी नहीं पाया, मिल भी नहीं पाया। मुझे लगता है इसमें भी कोई एरर नहीं है भाई, नो एरर दे दो मेरे भाई। क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है he was not promoted to the rank of colonel. Colonel का मतलब होता है कर्नल, कि ये कहना चाह रहा है कि वह कर्नल की पोस्ट तक प्रमोट नहीं किया गया till for a few months of his resignation, उसके रेजिग्नेशन के कुछ समय से तक तो नहीं दिया गया था। यानी टिल फॉर की जगह मेरे भाई अंटिल आएगा कि उसका कुछ रेजिग्नेशन हुआ, उसके कुछ महीने पूर्व तक तो उसे उसने प्रमोट भी नहीं किया गया था, ऐसा कहना चाह रहे हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 13 देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 13 कह रहा है the man who is perpetually hesitating, जो बहुत ज्यादा हेजिटेट करता हुआ है एक आदमी, which of the two things he will do first, कि इस बात को लेकर हिचकिचा रहा है, हिचकिचाहट में कि कौन सी चीज पहले करे, नहीं समझ आ रहा है, डिलेमा में है, डिसीजन नहीं ले पा रहा है, अल्टीमेटली वो एक भी नहीं करेगा। ईदर शब्द की जगह क्या आ जाएगा, नीदर, वो फिर दोनों ही नहीं करेगा क्योंकि उसको मालूम ही नहीं करना क्या है, वो तो हेजिटेट कर रहा है मेरे भाई। आखिरी सेंटेंस देखते हैं दोस्तों आज के वीडियो का। नो अदर हिल स्टेशन, कोई भी दूसरा hill station is as beautiful as Darjeeling, Darjeeling जितना ब्यूटीफुल नहीं है विद इट्स सीनिक ब्यूटीज। बताओ जरा ब्यूटी का प्लूरल कभी किया है क्या हमने? नेवर एवर। ना तो सीनरी का प्लूरल होता है ना ब्यूटी का प्लूरल होता है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, प्लूरल कैसे करोगे दोस्त? तो क्वेश्चन नंबर 14 के अंदर ब्यूटीज की जगह ब्यूटी हो जाएगा। रीजन सिंपल सा है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन का प्लूरल नहीं होता है। यहां समाप्त होता है एक और अध्याय हमारा, एक और लेसन हमारा, एक और चैप्टर का एक एक्सरसाइज। यहाँ पे 14 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। आगे क्वेश्चंस और करेंगे, 15 से अगले वीडियो में शुरू करेंगे। ये मत देखिए दोस्तों कि वीडियोस कितने छोटे हैं या कितने बड़े हैं, क्वालिटी ऑफ वीडियो देखिए, आपको जो एक एक चीज बताई जा रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरा एक ही सजेशन है दोस्तों, आप किताब को पास में रखिए, क्वेश्चंस करिए, अच्छे से देखते चले जाइए, लगातार हमारे साथ बने रखिए। कोई तरह की डाउट हो तो दोस्तों हमारे व्हाट्सएप नंबर आपके पास है, कमेंट बॉक्स आपके पास है, डाउट्स को दीजिए, जरूर बताइए।
हम इसी तरीके से बने रहेंगे जब तक आप हमारे साथ बने रहेंगे आपके प्यारे चैनल पे जिसका नाम है digital tyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.